अगर मैं आप लोगों से ये कहूँ कि एक ही कीमत है जिसमें आपको तीन चार कैटेगरीज की डिफरेंट गाड़ियाँ मिलेंगी, लेकिन ऑफ कोर्स उनमें से एक वन ऑफ दी बेस्ट होगी और वो जो होगी वो ना सुजुकी होगी, ना टोयोटा होगी और ना होंडा होगी, वो होगी CHANGAN। इस बारे में मज़ीद बात करते हैं आज की वीडियो में। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामुअलैकुम। मेरा नाम है ख्वाजा मोहम्मद उमर और आप देख रहे हैं car mate PK। Welcome back to yet another video. और आज की वीडियो होने वाली है changan alsvin 1.3 manual के बारे में, जो कि 2022 मॉडल है। 21, 22, 23 चेंजेस कोई भी नहीं है इन मॉडल्स में, बस मॉडल्स ही अपडेट हो रहे हैं नाम के तौर पे कि ये 21 है, ये 22 है, ये 23 है, चीज़ ऑलमोस्ट सेम है। लेकिन क्या ये अभी भी वैल्यू टू मनी है गाड़ी? ऑफ कोर्स, why not. जब मेरे पास ऑल्टो थी तो काफ़ी सारे वीडियोस उस पर ऑल्टो की डेली आती थी, तकरीबन डेली ना तो हफ्ते में एक दो तो आ ही जाती थी। तो लोग मुझे मशवरा देते थे car mate pk से ऑल्टो मेट पीके नाम रख लो चैनल का। लेकिन इस दफ़ा हुआ ये कि मैंने मैंने ALSVIN की वीडियोस बहुत कम लगाई और अब लोग पूछ रहे थे कि ALSVIN कहाँ गई, तो ALSVIN यही है। वीडियोस दूसरी ज़्यादा हो रही थी, इस वजह से इसकी हम लगा नहीं पाए। लेकिन आज मौका है क्योंकि प्राइसेस इतनी ज़्यादा बढ़ चुकी हैं दीगर गाड़ियों के भी इस समेत, तो आज मुआजना बनता है कि आपको कौन सी गाड़ी अभी सूट करेगी। काफ़ी सारे कंटेंडर हैं इस कीमत में जो इकतालीस, बयालीस, साढ़े बयालीस की रेंज में आती हैं। Top of the list WagonR, big Kata, cross, no don't buy it. दूसरे नंबर पे आती है सुजुकी की ही Swift, big cross, no don't buy it. मैं रीजंस बताऊंगा क्यों। तीसरी गाड़ी आती है हमारे पास ऑफ कोर्स ऑल्टो VXL, जो कि अब बत्तीस तैंतीस की रेंज में वो भी मिल जाती है। अगर थोड़ा सा बजट खींच के रखें, थोड़ा सा और डालें तो आपको ये खूबसूरत किस्म की गाड़ी मिल सकती है। अब यही क्यों, ये वैल्यू टू मनी क्यों है गाड़ी? सो ये गाड़ी इसलिए कि एक तो तकरीबन 1300 सीसी इंजन के साथ आती है। माइंड you सेडान्स में इस वक्त 1.3 में ये one of the most powerful engine है, तकरीबन 99 हॉर्स पावर प्रोड्यूस कर रहा है। 5 गियर ट्रांसमिशन के साथ ये आती है। बेसिकली 6 हैं, 5 मतलब डबल टॉप लग जाता है और उसके बाद रिवर्स गियर। फिर साइज़ आप देखें, खूबसूरत डिज़ाइन देखें और सबसे मज़े की बात it comes with the boot space as well, जो कि काफ़ी स्पेशियस है। तो ये मुकम्मल एक फैमिली गाड़ी की ज़रूरत को पूरी करती है और उसमें फिट बैठती है। इंजन भी मैं आपको दिखाता चलूँ, अगर आप इसका इंजन बे मुलाहिज़ा करें आपको प्रेजेंटेशन मिलती है जैसे ही आप इसका हुड ओपन करते हैं। और हुड Talk about the build quality, आप इससे ये देखें मेरी तरफ प्रॉपर बाइसेप की एक्सरसाइज कर सकते हैं, एग्जेजरेट नहीं कर रहा, जिससे इसने उठाया हैरान ही हुआ है वो। इंजन पे मुलाहिज़ा करें, ठीक है। पहले लोगों ने ये गाड़ी नहीं ली थी कि चाइना है, पता नहीं क्या करेगी ये गाड़ी, कितनी हिट होगी, फ्लॉप होगी, जगह बना पाएगी कि नहीं। उस वक्त ये 21-22 लाख रुपए में लॉन्च हुई थी, आज से 2-3 साल पहले। अब ये गाड़ी साढ़े इकतालीस या मेरा ख्याल है बैतालीस, साढ़े बैतालीस में इस वक्त आपको मिल रही है। क्वालिटी आप चेक कर सकते हैं, टॉप नॉच है, ब्लू कोर इंजन है और मैं ऑलरेडी बता चुका हूँ 99 हॉर्स पावर प्रोड्यूस करता है ये engine. Similarly if we go back, और बूट खोलने के लिए मैं भूल गया हूँ उधर जाना, तो कोई बात नहीं, की के ऊपर ही आपके पास डबल टैप करेंगे बूट ओपन हो जाएगा और बहुत बड़ी बूट स्पेस आपके पास आ जाती है, जैसा कि आप देख सकते हैं। फुल साइज़ आपके 2-3 सूटकेस इसमें बआसानी समा सकते हैं। And it also comes with a spare wheel, जो कि आजकल एक नापैद ही हो चुकी है चीज़, नई गाड़ियों में ये दे नहीं रहे स्पेयर व्हील। उसी जगह आपको जैसे ऑल्टो में आपको मिल जाता है, एयर कंप्रेसर दे देते हैं और पंक्चर फ्लूइड दे देते हैं गालिबन, तो स्पेयर व्हील से जान छूट जाती है। इसमें स्पेयर व्हील लाजमी आता है आपके पास। फिर बैक आप इसकी देखें, खूबसूरत किस्म की लुक्स। और यारिस के साथ, अगर मैंने यारिस के साथ कंपैरिजन इसका नहीं किया, यारिस से कंपेयर ना करने की वजह यारिस की प्राइस है वो बहुत महंगी हो चुकी है, इससे तकरीबन 8-9 लाख रुपए इस गाड़ी से वो महंगी है इस वक्त 1.3। सो अगर एटिव की बात करें वो तो बिल्कुल ही महंगी है, तो उस कैटेगरी में अगर यारिस से भी कम्पीट करते हैं मैनुअल से तो ये फार बेटर गाड़ी है। अब इंटीरियर मुलाहिज़ा करें, इंटीरियर से पहले दरवाज़ों पे एक दफ़ा नज़र डाल लें। अब 22 और 23 भी आधा गुजर चुका है, यानी कि 1.5 साल गुजर चुका है, और किसी भी गाड़ी को चेक करने के लिए 1.5 साल का अरसा बहुत बड़ा होता है। तो आप देख सकते हैं इसकी फिट एंड फिनिश, कहीं से कोई ख़राश नहीं है। एक तो रखने तक भी है, दूसरा ड्यूरेबिलिटी भी होती है चीज़ों की, खड़क होती है, वो कोई आपको इसमें नज़र नहीं आती। इंटीरियर अगर आप देखें तो खूबसूरत तरीन इंटीरियर इस रेंज की गाड़ियों में आपको मिलेगा। और आप देख सकते हैं कि अभी तक न सिर्फ इंटैक्ट है, बहुत ज़्यादा अपनी ओरिजिनल हालत में अभी भी मौजूद है और इसी तरह लगता है कि जैसे ब्रांड न्यू गाड़ी है ये। और फीचर पैक्ड है, फीचर्स के बारे में भी हम बात करते हैं, लेकिन आउटर अभी हमारा ख़त्म नहीं हुआ। It also comes with alloy wheels. So काफ़ी सारी गाड़ियों के बेस वेरिएंट्स में आपको अलॉय व्हील्स नहीं मिलते, लेकिन ये बीइंग the base variant इसमें आपको अलॉय व्हील्स भी मिल जाते हैं, ट्यूबलेस टायर्स भी मिल जाते हैं, और सबसे मज़े की बात, it also comes with ABS।
ना सिर्फ ए बी एस, एयर बैग्स तो डेफिनेटली इसमें आपको मिलेंगे। Pre installed rear view camera इसमें आपको मिलता है, ठीक है, जो कि यारिस एटिव 1.3 में भी आपको नहीं मिलता। इंफोटेनमेंट सिस्टम इसके अंदर बाय डिफ़ॉल्ट लगा हुआ है और आ, सिर्फ एक शिकायत है उस इंफोटेनमेंट सिस्टम से कि एंड्रॉयड होता तो बहुत मज़ा आता। इंटरफेस के क्या एच यू आई है ये, तो वाईफाई कनेक्ट नहीं होता, मैप्स इसके अंदर नहीं है, बाकी आप ब्लूटूथ से कनेक्ट करके आप कर सकते हैं। बहरहाल इसके अंदर बाय डिफ़ॉल्ट मैप्स का ऑप्शन नहीं है, जो कि आजकल की ज़रूरत है। बहरहाल I don't know, शायद ये सॉफ्टवेयर अपडेट करें तो उसमें आ जाए। फ़िलहाल इनकी किसी भी गाड़ी के वेरिएंट में जो बेस्ट वेरिएंट है इक्कीस सौ, बाईस सौ, तेईस सौ, किसी में ये ऑप्शन आपको नहीं मिलता। ये एक बमर ज़रूर है। बाकी ये जो इसके एयर प्रेस हैं या ये ALSVIN के डोर लैचेस पे लगे हुए हैं बैजेस, ये मैंने ख़ुद लगाए थे। ये स्पॉइलर एक शौदों वाला काम किया था मैंने, ये लगाया हुआ है। अब आप लोग मुझे बताएं ये कार्बन फाइबर का छोटा सा आपको अच्छा लग रहा है, बुरा लग रहा है? बहरहाल मैंने आ रहा था, मैंने लगवा लिया। और अंदर चलते हैं जी, गाड़ी का मुलाहिज़ा करते हैं अंदर क्या क्या मिल जाता है हमें। इसके रियर व्यू मिरर देखें तो फाउंडेशन इसकी ब्लैक कलर में और बॉडी कलर का टॉप मिल जाता है और टर्न इंडिकेटर्स के अंदर एम्बेडेड मिल जाते हैं। देखने में तो ये एलईडी लगते हैं लेकिन ये एलईडी है नहीं, लेकिन इसके अंदर मौजूद है। और जिस वक्त जल रहे होते हैं, मैं जला के दिखाता हूँ, ऑन करके दिखाता हूँ, आप लोग कहेंगे जलाना क्या होता है, ऑन करके दिखाता हूँ, खूबसूरत लगते हैं। सो गाइस डोर स्पेस आप देख सकते हैं, ठीक है। इसके अंदर आप कोई बॉटल वगैरह रख सकते हैं, फाइल्स वगैरह रख सकते हैं इजीली। यहाँ पे आप देखते हैं तो आपको टरबाइन शेप के राउंड आपको एयर वेंट्स मिल जाते हैं। आपकी हेडलाइट एडजस्टर यहाँ पे आपको मिल जाता है। बूट पॉप करना है तो ये जस्ट बटन दबाना आपने। लेफ़्ट राइट मिरर्स को आप यहाँ से एडजस्ट कर लेंगे, ठीक है। एक ट्रैक्शन कंट्रोल भी दे देते बहुत अच्छा होता, और पुश स्टार्ट दे देते हो तो और ही अच्छा होता, लेकिन हमें सिर्फ चाबी मिलती है जिससे हम इसे स्टार्ट कर लेंगे। Steering wheel three spoke steering wheel है, बहुत खूबसूरत पियानो ब्लैक में आपको ट्रिम्स मिल जाएंगे। और फिर अगेन ये बात जहन में रहे कि ये बेस वेरिएंट है। बेस वेरिएंट में आपको डी शेप्ड आपको स्टीयरिंग व्हील भी मिल रहा है और साथ ही साथ फंक्शनल इसकी कीज़ इसके ऊपर आपको मिल जाती हैं। एयर बैग, दो एयर बैग्स इसमें आपको मिलेंगे। इसमें आपको वैनिटी मिरर नहीं मिलता। ये मिसवाक एक ज़रूर रखा करें अपनी गाड़ी में, हादसात से अल्लाह पाक महफूज रखता है। तो मैंने तो रखी हुई और अल्हम्दुलिल्लाह मेरी दोनों गाड़ियों में थी और दोनों को अल्लाह ने बुरे बुरे एक्सीडेंट से बचाया अल्हम्दुलिल्लाह। तो मिसवाक लाजमी रखा करें। इस साइड पे आपको वैनिटी मिरर यहाँ पे भी देखने को नहीं मिलता। सारी विंडोज़ पावर है, ठीक है, लेकिन इसमें आपको ऑटो का ऑप्शन नहीं मिला। चाइल्ड लॉक आपको इसमें मिल जाता है और मिरर्स भी आप इसे जो आपके विंडोज़ हैं वो भी लॉक कर सकते हैं ताकि बच्चे खुरक ना लें। अब मैं इसका मीटर आपको दिखा देता हूँ।
इसमें काफ़ी सारी चीज़ें ऐसी हैं जो कि बहुत अच्छी हैं ना। दरवाज़े खुले हुए हैं तो आपको इंडिकेशन दरवाज़ों की आ रही है। फिर अगर मैं गाड़ी स्टार्ट करके चलाता हूँ और मैंने सीट बेल्ट नहीं बांधी हुई तो सीट बेल्ट वार्निंग भी बीप करना शुरू हो जाती है। अगर मैंने हेडलाइट्स ऑन रखी हुई हैं और मैं गाड़ी से निकल जाता हूँ, गाड़ी बंद करके, दरवाज़े बंद करके, तो ये फिर गाड़ी रोना शुरू हो जाएगी कि भाई हेडलाइट बंद करो इसकी। फिर इसमें और भी काफ़ी सारे ऐसे चीज़ें हैं जो कि आपको हैरान कर देंगे कि यार ये बेस वेरिएंट है और इसमें इतना कुछ दिया हुआ है, तो बाकी सिटी आप देख लें इक्कीस या बाईस मॉडल में जाके इसमें एयर बैग्स वगैरह आए हैं, मतलब कब से राज कर रहे हैं, चालीस साल से वो लोग। तो अब जाके thanks to these vehicles उन्हें भी अकल आई है कि कुछ ना कुछ हमें भी पे बैक करना चाहिए, वैल्यू टू मनी होनी चाहिए गाड़ी। तो अब थोड़ा थोड़ा उन लोगों ने भी अपनी जिद्दत लाई है। जिद्दत क्या लाई है, ज़माने पहले आ जाना चाहिए थी। बहरहाल सो गाइस, जो भी पहली दफ़ा मेरी गाड़ी में बैठता है और वो पहले उसका तजर्बा नहीं है ALSVIN से, तो वो पहले टच करता ही हूँ, ठीक है, और फिर पीछे होके एडमायर करता है कि किस कदर खूबसूरत इन्होंने इसका डैश बना रखा है। यहाँ पे सेवन इंच की फ्लोटिंग स्क्रीन हमें मिल जाती है और ये अभी इस सूरत में इसे दबा के रखेंगे वॉल्यूम तो ये आगे आपके ह्यूमन मशीन इंटरफेस की क्या एच यू आई है, ये H M U I human machine interface, तो ये आपको खुल जाती है। यहाँ पे फिर वही सीन है कि आपको नहीं मिलती मैप्स वगैरह का ऑप्शन, जो कि मैं डियरली मिस करता हूँ। बाकी एवरीथिंग is there जो कि ज़रूरत है। ब्लूटूथ कनेक्ट हो जाए तो फिर तकरीबन आपके फ़ोन पे आप गाने वगैरह लगाने हैं, कॉल्स वगैरह सुननी है, वो सारा कुछ यहाँ पे कर सकते हैं। स्पीकिंग ऑफ कॉल्स, यहाँ पे अगर आप देखें तो आपको एक माइक्रोफोन भी नज़र आएगा, जिसकी वजह से आपकी जो ब्लूटूथ कॉल्स हैं उसकी क्वालिटी, आपकी आवाज़ जो है बहुत ज़्यादा क्लियर जाती है और अगला जज ही नहीं कर पाता कि आप अपने फ़ोन से बात कर रहे हैं या इससे। और ये मेरा टेस्टेड है। तो अब आप मुझे बताएं, ये छोटी छोटी चीज़ें और काफ़ी सारी चीज़ों के ये कौन सी ऐसी गाड़ी में मिलते हैं जो बेस वेरिएंट हो स्पेशली, ये बात ज़हन में रखनी है आपने। हाँ, इसमें नहीं है सनरूफ, लेकिन इसके top of the line variant में मौजूद है। लेकिन हैविंग सेड that, फिर भी काफ़ी सारी चीज़ें ऐसी हैं जो कि आप एक्सपेक्ट नहीं करते बेस वेरिएंट से। अब इसकी सीट्स ही आप मुलाहिज़ा कर लें, ठीक है, ब्रीदिंग सीट्स हैं। ये तो मैंने कवर्स वगैरह लगवाए हैं, लेकिन कवर्स भी उसी स्टाइल में लगे हुए हैं जिस स्टाइल में ओरिजिनल हैं, ठीक है। और ये कवर्स मैंने लाहौर से लगवाए थे, उसकी भी कंप्लीट वीडियो बनी हुई है, तो वो भी चेकआउट ज़रूर कीजिएगा। क्वालिटी वाइज ज़बरदस्त चीज़ है। और अब ये हमने चार्जर लगाया हुआ, हमने लैपटॉप भी चार्ज करना होता है और मोबाइल्स वगैरह भी, तो ये 45 वाट्स का चार्जर लगाया हुआ है, गाड़ी अच्छी तरह सपोर्ट करती है, कोई हमें टेंशन परेशानी नहीं होती, फास्ट चार्जर है ये। फिर यहाँ पे यूएसबी लगा रखी है, सॉन्ग वगैरह या नाते वगैरह जो भी आपने सुनना है तो आप यहाँ से इसे एंजॉय कर सकते हैं। यहाँ पे आप देखें तो काफ़ी सारी स्टोरेज स्पेस आपको यहाँ पे भी मिल जाएगी। एक और चीज़, काश ये एक्सटेंडेबल होता, बड़ा मज़ा आता, but this is not extendable, ना एक्सपेंडेबल है या ना एक्सटेंडेबल है। अच्छा, काफ़ी सारे लोग कहते हैं कि यार इसकी जो हैंड ब्रेक की पोजीशन है वो यहाँ के बजाय यहाँ है, तो चाइना में ये चूँकि लेफ़्ट हैंड होती थी गाड़ी, तो उस हिसाब से इन्होंने हैंड ब्रेक की पोजीशन को नहीं छेड़ा, उधर ही रहने दिया। तो कोई इतना डील ब्रेकर नहीं है, जो यहाँ से करना वो यहाँ से दो चार दफ़ा करेंगे आप आदी हो जाएंगे, डजेंट रियली मैटर। ब्रेक्स ज़बरदस्त हैं, एक्सेलरेशन दूसरे आप लोगों ने अगर यूज़ की है तो मेरा तो यही तजर्बा है, दूसरे गियर में बहुत कमज़ोर रही है, इसे तेज़ होना चाहिए था, इसे पावरफुल होना चाहिए था, लेकिन नहीं है। जहाँ दूसरे पे उठानी पड़े आपको तो मजबूरन आपको पहला लगाना पड़ता है। सिर्फ इसमें ये फ्लॉ मुझे नज़र आया, बाकी मोटरवे पे इसकी माइलेज है कि आप परेशान ही हो जाएंगे एक दफ़ा। एसी पे Mansehra to Lahore and Lahore to Mansehra एक चक्कर जो हमारा लगाया अठारह अशारिया दो की इसने एवरेज दी ऑन एसी। और गाड़ी अकेला नहीं था मैं, तीन बंदे पीछे, एक आगे और एक मैं खुद, यानी कि चार पांच बंदों के साथ ये गई थी गाड़ी। और मेरे ख्याल से तो बहुत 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 ज़बरदस्त। अब पिंडी मैंने जाना होता है तो मुझे ये जाने का इक्कीस देती है क्योंकि मैं हाइपर माइलिंग करता हूँ, तो वापसी पे ये है कि बराबर ही हो जाता है, तकरीबन उन्नीस तक की एवरेज ये मुझे देती है पिंडी से आने जाने की। तो फासला भी कम है और काफ़ी सारा ऐसा रास्ता है कि उतराई है, तो मैं मानसेरा के जो टनल्स हैं वो टनल्स ख़त्म होती हैं और शाह मकसूद तक न्यूट्रल ही जाती है और सौ पे जा रही होती है न्यूट्रल भी, इतना वो है। तो वो आप कम कंजूसी करना चाहें तो वहाँ पे आप कंजूसी कर सकते हैं, मैं करता हूँ और काफ़ी सारी पेट्रोल की बचत भी हो जाती है। बहरहाल गाड़ी की अगर बात करें, एसी चिल है इसका ज़बरदस्त, कोई शिकायत नहीं है। मटेरियल जो इसके अंदर यूज़ हुआ है कोई शिकायत नहीं है, बल्कि thank you to Changan के इतनी ज़्यादा चीज़ें इन्होंने बेस वेरिएंट में लगा के दे दी, वरना पाकिस्तानियों का रिवाज नहीं है, वो हाई एंड में भी कोई ऐसी चीज़ें छोड़ देते हैं कि जो नहायत ज़रूरी होती हैं लेकिन उसमें लगा के नहीं दी जाती। अब चाबी लगी हुई है ना गाड़ी के अंदर, तो मैंने दरवाज़ा खोला, एकदम गाड़ी रोने लग गई है, देखना भी कि चाबी निकाल लो। ओके जी, चाबी निकाल लेता हूँ मैं। साउंड सिस्टम बेहतरीन, एसी बेहतरीन, माइलेज आउट क्लास। यहाँ पे आगे आए, आपको एक चीज़ दिखाऊं, आपको किसी किस्म का कोई निशान धप्पा नज़र नहीं आ रहा। यहाँ पे बॉडी के ऊपर डेंट्स की बात कर रहा हूँ। इतनी शदीद ओलाबारी हुई थी, इतनी शदीद ओलाबारी हुई थी कि मैं आपको क्या बताऊँ। यहाँ पे एक आध निशान ज़रूर होगा जो मैं आपको दिखा सकूँ। यहाँ कहीं पे ये रहा, ये ये थोड़ा सा इस पे एक लगा है और यहाँ एक एक आध और होगा। इनके अलावा अब ये बूट देख लें आप, दो तीन यहाँ पे। इसके अलावा कहीं पे बॉडी पे आपको निशान नहीं मिलेगा। इसके साथ खड़ी थी ऑल्टो और नई सिविक, ना पूछें शहद की मक्खियों का छत्ता बन चुकी थी वो सिविक, जितने उसमें डेंट्स थे और मतलब पाँच मिनट की आलाबारी में गाड़ी की वाट लग गई। और ये भी वहीं खड़ी थी, इसके निशान देखें। ऑल्टो का तो आप खुद ही इमेजिन कर सकते हैं, आप पूछे ही ना। तो ये भी साबित करता है कि सॉलिड क्वालिटी, बिल्ड क्वालिटी बहुत ज़बरदस्त है। रिम्स इसके साथ मिल रहे हैं, सारी चीज़ें आपको मिल रही हैं इसके साथ। तो इस कीमत में definitely definitely I would recommend you guys कि आप वैगन आर लेने के बजाय, आप ऑल्टो लेने के बजाय, आप स्विफ्ट लेने के बजाय इसको ज़रूर कंसिडर करें। I am a happy customer. अगर मैं इतनी तारीफ़ें कर रहा हूँ तो CHANGAN ने मुझे पैसे नहीं दिए, बल्कि उल्टा मैंने पैसे दे के ये गाड़ी ख़रीदी है, तो मैं हैप्पी हूँ, तब मैं आपको ये मशवरा दे रहा हूँ। जो चीज़ें कमी थी, जैसे कि सेकंड गियर इसका मुझे मज़े का नहीं लगता। मज़े का क्या है कि पावर है ही नहीं है अगर चढ़ाई में हो तो। मोटरवे पे तो मसला ही कोई नहीं है, प्लेन रोड पे मसला ही कोई नहीं है, आ, लेकिन हमारा इलाका वो देखें गाड़ी कैसे ऊपर जा रही है, मेहरान। ऐसा इलाका कहीं जाना पड़ जाए सेकंड गियर कहता नहीं सॉरी, सेकंड गियर जो है कॉल इन सेक हो जाता है कि आज मैं बीमार हूँ, आप पहले से रब्ता करें, तो पहले गियर में डालो फिर लेके जाओ, ये वाला सीन हो जाता है। बहरहाल चढ़ाई में ही होता है, मोटरवे पे कोई टेंशन नहीं है, शहर के अंदर टेंशन नहीं है। इसके अलावा और कोई इशू इस गाड़ी में अभी तक मुझे नज़र नहीं आया, ना मैकेनिकली ना बॉडी वाइज। आप लोगों का क्या कहना है इस गाड़ी के बारे में, और कुछ आपका माइंड बना वो भी ज़रूर बताइएगा, और कितनी इन्फॉर्मेटिव लगी ये वीडियो वो भी ज़रूर बताइएगा। Thank you so very much for watching this video guys, and this is my beautiful car. I am the अल्हम्दुलिल्लाह humbled on humbled owner of this car, thanks to Allah almighty. जिन लोगों के पास अक्सर कमेंट आते हैं कि यार मैं गाड़ी तो देख रहा हूँ, पैसे नहीं है मेरे पास लेने के, अल्लाह आप सबको अता फरमाए। जो भी आप लोगों की पसंदीदा गाड़ियाँ हैं अल्लाह ही कहेंगे वही अता कर सकता है। अपना बहुत ज़्यादा ख्याल रखिएगा। Car mate pk को अगर अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो make sure you do it, ताकि इसी किस्म की इंटरेस्टिंग वीडियोज़ आपको फ्यूचर में भी देखने को मिलती रहें। लाइट्स भी इसकी मज़े की नहीं है, मुझे अभी याद आया, लाइट्स जो हैं वो मैंने थोड़ी सी एडजस्ट करवाई थी, अब काफ़ी बेहतर हैं। लाइट्स यूँ होके रोड के दरमियान में आके जाके लगती हैं, मोड़ों में साइडों में कुछ नज़र ही नहीं आता। तो वो मैंने सौ रुपया मेरा ख़र्चा हुआ है, वो थोड़ी सी यूँ करवा दी है, तो अब पूरा रोड कवर होता है, अब कदरे बेहतर है। लेकिन मैं इसकी जो हेडलाइट्स हैं वो भी चेंज करवाने का प्रोग्राम बना रहा हूँ इंशाल्लाह इन नियर फ्यूचर। अल्लाह हाफिज़, अस्सलाम वालेकुम।